Dear student, welcome to Oxford Malwa Academy. आज हम क्लास ट्वेल्थ सब्जेक्ट अकाउंट में चैप्टर सेवन में issue of share company account में जो इशू ऑफ शेयर है उसमें हम कुछ एंट्रियां समझेंगे। इसके अकॉर्डिंग जो है कि हम प्रैक्टिकल करेंगे। ये एंट्रियां बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट एंट्रियां हैं। तो जैसे कि पहले आप पहले प्रीवियस वीडियो में आपने समझा है कि जब कंपनी शेयर इशू करती है तो वो जो है कि पब्लिक से एप्लीकेशन आवेदन बुलवाती है। आवेदन बुलवाने के बाद अलाटमेंट करती है। अलाटमेंट के बाद first call, second call, third call, इस प्रकार से वो जो है कि राशि बुलवाती है। ठीक है, तो इसके अंदर सबसे पहले वो जो एप्लीकेशन के समय जो लोग आवेदन करते हैं उनसे जो है कि पेमेंट बुलवाती है। तो जो जब एप्लीकेशन की राशि रिसीव्ड होती है तो उसकी एंट्री क्या हो जाती है, on receiving receiving application money. Bank, इसकी एंट्री क्या हो जाएगी, bank account D R to share application account, bank account D R to share application account. Narration क्या आ जाएगी इसकी, एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड। ठीक है, ये जब जब शेयर होल्डर जब अपने शेयर परचेस करते हैं तो एप्लीकेशन के समय जो पेमेंट देते हैं उसके लिए एंट्री है। ठीक है, अब कंपनी क्या करती है, उस एप्लीकेशन के मनी को कहाँ पर ट्रांसफ़र करती है, शेयर कैपिटल अकाउंट में। ठीक है, उसकी एंट्री क्या हो जाती है, share application account D R to share capital account, share application account D R to share capital account. Narration क्या आ जाएगी इसकी, application money transfer to capital account. ठीक है, ये जो दोनों एंट्रियां हैं, ये दोनों एंट्रियां किसकी है, एप्लीकेशन से रिलेटेड है। ठीक है, उसके बाद कंपनी जब शेयर क्या जिन लोगों ने एप्लीकेशन आवेदन किया है, एप्लीकेशन दी है शेयर परचेस करने के लिए, कंपनी उन शेयर होल्डर को क्या करती है, शेयर अलाट करती है। मान लो किसी ने है ना पचास शेयर खरीदे, किसी ने टेन शेयर परचेस किए हैं, किसी ने सौ शेयर परचेस किए हैं, तो कंपनी अब उनको क्या करेगी, शेयर अलाट करेगी। जिन जिन लोगों ने जितने जितने अंश खरीदने के लिए एप्लीकेशन दी है, तो अलाटमेंट के समय वो कुछ राशि की मांग करेगी, making making allotment money due, मांग करने पर। ठीक है, अलाटमेंट मनी की मांग करने पर क्या है, application application allotment account D R to share capital account. Narration आ जाएगी उसकी, नरेशन आ जाएगी share allotment money due on share, मतलब ये मांग वाली एंट्री। ठीक है, अब मांग करेंगे तो जो शेयर होल्डर है वो क्या करेंगे, उसकी राशि क्या करेंगे, बैंक में डिपॉजिट करेंगे। On receiving allow allow Allotment money allotment money received होने पर क्या एंट्री हो जाएगी उसकी? क्योंकि वो पेमेंट कहाँ जमा करते हैं? बैंक में जमा करते हैं तो पाने वाली कौन हो जाती है? बैंक। किसका पेमेंट आता है? अलाटमेंट का पेमेंट आता है। तो क्या एंट्री हो जाएगी? बैंक अकाउंट या टू शेयर अलाटमेंट अकाउंट। ठीक है? तो ये जो दो एंट्री है, ये किससे रिलेटेड है? अलाटमेंट से रिलेटेड है। नेक्स्ट एंट्री आप देखना। नेक्स्ट नेक्स्ट एंट्री जो है वो फ़र्स्ट कॉल से है। ठीक है? फ़र्स्ट कॉल की, फ़र्स्ट कॉल ड्यू है ना? Making first call due, first call की मांग करने पर, ठीक है? मांग करने पर क्या एंट्री हो जाएगी? Share first call account दिया to share capital account. Narration क्या हो जाएगी उसकी? फ़र्स्ट कॉल मनी ड्यू, ठीक है? और जब मांग करेंगे तो उसकी मनी क्या होगी? रिसीव्ड होगी, है ना? On received first call money, तो कहाँ रिसीव्ड होगी, कहाँ जमा करेंगे? वो बैंक अकाउंट, कंपनी के बैंक अकाउंट में। तो क्या एंट्री हो जाएगी उसकी? बैंक अकाउंट दिया to share first call, first call account, मतलब किसका पेमेंट आ रहा है? फर्स्ट कॉल का पेमेंट आ रहा है, ठीक है। उसी प्रकार से second second and final call, third and final call भी हो सकती है। अब उसकी मांग करने पर, है ना, ये ड्यू है, ठीक है, आ, उसकी मांग करी ड्यू मतलब उसकी मांग करने पर, ठीक है। क्या share second and final call account to share to share capital account, second and final call money made due on share, ठीक है। अब मांग करेंगे तो उसकी जो मनी है वो क्या होगी? रिसीव्ड होगी। कहाँ आएगी? बैंक में। तो bank account D R, bank account D R to share, to share second and final call account. Narration आ जाएगी second and final call money received. अब आपको इसमें ये समझना, जितनी भी मांग वाली एंट्री है, जिसकी भी मांग कर रहे हैं उसका अकाउंट डेबिट हो जाएगा और जो शेयर कैपिटल अकाउंट है उसका अकाउंट क्या हो जाएगा? क्रेडिट हो जाएगा। देखिए अब इसके अंदर जो अलाटमेंट वाली एंट्री है, देखिए यहाँ पर अलाटमेंट की, अलाटमेंट मनी ड्यू है, ठीक है, तो उसको अपन ने क्या कर दिया, शेयर अलाट जिसकी मांग कर रहे हैं वो, वो अकाउंट डेबिट है, है ना, अलाटमेंट डेबिट है और शेयर कैपिटल अकाउंट क्या है? क्रेडिट है, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पर किसकी मांग कर रहे हैं अपन? फर्स्ट कॉल की मांग कर रहे हैं, तो first call first call account क्या होता है? डेबिट होता है और कैपिटल अकाउंट क्रेडिट होता है। यहाँ फाइनल कॉल की मांग कर रहे हैं तो फाइनल अकाउंट जो सेकंड एंड फाइनल कॉल जो अकाउंट है वो क्या करना है? डेबिट करना है और शेयर कैपिटल अकाउंट क्रेडिट। सीधी सी बात यह है जिसकी ड्यू हो रही है, जिसकी मांग ड्यू हो रही है उसके खाते को क्या करना है? डेबिट करना है और शेयर कैपिटल अकाउंट मांग वाली एंट्री में हमेशा क्या होता है? क्रेडिट होता है। उसके बाद जब जो राशि रिसीव्ड वाली एंट्री है तो राशि राशि रिसीव्ड वाली में किसमें आएगा पेमेंट, किसमें आएगा? बैंक में, ठीक है। बैंक में पेमेंट आएगा तो सब, सभी में बैंक अकाउंट को क्या करना है? डेबिट करना है और जिसका पेमेंट आ रहा है उस, उस खाते को क्या करना है? क्रेडिट करना है, ठीक है। यहाँ जैसे कि फर्स्ट कॉल का पेमेंट आ रहा है, फर्स्ट कॉल को क्रेडिट किया है, है ना, share second and final call को क्रेडिट किया है। तो इस प्रकार से ये जो एंट्रियाँ हैं आपको लर्न करनी है और इसके अकॉर्डिंग हम आगे के प्रैक्टिकल करेंगे, ठीक है। Okay, thank you.